नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे होंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आए हैं आज आपके लिए कि आपकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आने वाला है, क्या कुछ आपकी लाइफ में आगे आने वाला समय कैसा रहेगा, फ्यूचर में क्या कुछ होगा, सब कुछ बताएँगे बहुत डिटेल में। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है। आपके सामने टैरो कार्ड्स हैं, देख लेते हैं क्या कह रहे हैं आपके बारे में। फ्रेंड्स, tarot card बता रहे हैं कि अब जो समय है आपके जीवन का वो बहुत ही खुशियों से भरा रहने वाला है। बहुत समय तक आपने बहुत स्ट्रगल किया है। देखिए, बहुत कम उम्र में आपने वो सब अनुभव हासिल किया है जो लोगों को बहुत लंबे समय तक हासिल नहीं होता है। बहुत अनुभवी हैं आप, आपने अपने जीवन में बहुत स्ट्रगल किया है। बचपन से जो भी आपने प्राप्त किया है वो अपनी मेहनत से प्राप्त किया है और ऐसा लग रहा है कि अब जो समय आ रहा है, बहुत ही पेशेंस रखते हैं आप, ईश्वर पर, गॉड पर ट्रस्ट रखते हैं। टैरो कार्ड ये बता रहे हैं कि आने वाले समय में व्हील ऑफ फॉर्च्यून का कार्ड आप देख रहे होंगे। व्हील ऑफ फॉर्च्यून का कार्ड यही बता रहा है कि किस्मत से सब कुछ मिलेगा आपको, नाम, पैसा, शोहरत, जो भी आप हासिल करना चाहते हैं और जितना आपने सोचा नहीं होगा, जिस भी काम को आप करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। और आप बहुत मेहनती हैं, बहुत परिश्रमी हैं, तो उसका अब आपको रिवार्ड मिलने वाला है। उसका ईश्वर की तरफ से आपको ऐसा उपहार मिलने वाला है जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। देखिए क्या होता है, लंबे समय तक जब इंसान अपनी लाइफ में स्ट्रगल करता है, बहुत बुरा वक्त देखता है, तो उसका धैर्य जैसे टूटने लगता है, बहुत अकेलापन महसूस होता है। वही आपके जीवन में भी हुआ। कुछ ऐसा समय भी आया जब लोगों ने साथ छोड़ दिया और आप बिल्कुल अकेले पड़ गए। फिर भी आपने हिम्मत नहीं हारी, आप अपने काम में लगे रहे। बहुत मुश्किल था इन परिस्थितियों में चीज़ों को बैलेंस रखना, पर आपने बैलेंस किया और अपने काम को करने में पीछे नहीं हटे। न्याय आपके साथ होना ही था, कहते हैं ना ईश्वर के घर में देर है पर अंधेर नहीं, तो बस वही हुआ। अब आपकी जो कंडीशन है वो बहुत जल्द बदलने वाली है। आपको नाम, पैसा, शोहरत सब कुछ मिलने वाला है, ऐसा लग रहा है। अगर आप फीमेल हैं तो आप एक रानी की तरह आप सब कुछ हासिल करेंगे, आपका बहुत नाम होगा। और अगर आप मेल हैं तो आप अपने जिस भी क्षेत्र में आप काम करते हैं उसमें आपको बड़ी सफलता मिलने वाली है। साथ ही सफलता के साथ साथ पैसा और शोहरत भी मिलेगी। ऐसा लग रहा है कि जिस भी काम में आप, जिस भी काम की शुरुआत करेंगे, जिस काम में आप अपना एफर्ट्स डालेंगे, मेहनत करेंगे, उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। ईश्वर की तरफ से आपको फूलों भरा उपहार मिल रहा है, मतलब हाँ, आपको सफलता निश्चित ही मिलेगी। आपके मन में अगर कोई विचार है, कोई नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, कहीं भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो वो आपको बड़ा फ़ायदा देने वाली है। व्हील ऑफ फॉर्च्यून का मतलब ही यही है कि आपको सब कुछ मिल सकता है जो आप चाह लें, जो आपके मन की इच्छा है वो ज़रूर पूरी होगी। जिस भी काम को आप करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। आप अपनी एनर्जी को भी बहुत बैलेंस कर रहे थे, बहुत मुश्किल परिस्थितियों में हो सकता है कि आपको कोई ऐसी जिम्मेदारियां दी गई थी जिनको निभाना आसान नहीं था, पर फिर भी आपने उन सब पर विजय पाई है और आप सक्सेसफुल हुए हैं। यही बता रहे हैं कि भविष्य में आपका समय बहुत अच्छा रहने वाला है। आप दोस्तों के साथ, बॉटम ऑफ द डेक यही बता रहा है कि दोस्तों के साथ आप पार्टी कर रहे हैं और खुशियों भरा माहौल है। कहीं ना कहीं ये सब आपकी सफलता को दर्शाती हैं। जब इंसान सफल होता है तभी खुशियाँ मनाता है, अपने जीवन में सेलिब्रेट करता है अपनों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, तो कहीं ना कहीं परिवार का साथ भी मिलेगा और दोस्तों और रिश्तेदारों का भी। कहते हैं जब बुरा वक्त आता है तो कोई साथ नहीं देता है, लेकिन जब अच्छा वक्त आता है तो बहुत सारे लोग साथ होते हैं। बस यही समझ लीजिए अब आपका अच्छा वक्त आ रहा है। आप जो भी फैसला लेंगे वो आपके फेवर में जाएगा और आपको बड़ा धन लाभ होते हुए कहीं ना कहीं से दिख रहा है। tarot कार्ड यही बता रहे हैं कि अब बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है आपको। जितनी बुरे दिन देखने थे आप देख चुके हैं, जितना आपने स्ट्रगल अपनी लाइफ में देखा है उतना शायद ही किसी ने देखा हो। तो अब जो समय है वो बहुत ही अच्छा रहने वाला है आपके जीवन में। इंसान को क्या चाहिए? सिर्फ यही तो चाहिए कि उसको मानसिक शांति मिले, सुकून मिले, अपनों का साथ मिले और जो भी काम वो ईमानदारी से कर रहा है, पूरे तन मन धन से कर रहा है, उसमें सफलता मिले। ये सब कुछ आपको मिलने वाला है, किस्मत की तरफ से नहीं, आपकी मेहनत की वजह से, क्योंकि आप किस्मत के भरोसे बैठने वालों में से नहीं हैं। आप मेहनत करते हैं और बहुत मेहनती हैं। आपका विश्वास ईश्वर पर रहता है। आप यही सोचते हैं कि जो भी हो रहा है उसमें ईश्वर की इच्छा है तो मुझे सब मंजूर है। इस तरह से सुख को भी और दुख को भी, दोनों को ही आप ईश्वर की तरफ से उपहार समझते हैं और उनसे कोई शिकायत नहीं करते हैं। आप दिल के बहुत साफ हैं और इसीलिए जो दिल का साफ होता है, सच्चा होता है, वो ईश्वर के करीब होता है। तो ईश्वर ने कहीं ना कहीं आपकी इसी सच्चाई के लिए आपको ये रिवॉर्ड दिया है, आपको ये तोहफा दिया है आपको अब जो मिलेगा वो सब कुछ इतना अच्छा होगा कि आप खुशियाँ ही खुशियाँ अपने जीवन में देखेंगे, अपनों का साथ भी मिलेगा। पैसा अगर कहीं कोई इन्वेस्टमेंट पुरानी है उसमें भी फ़ायदा होगा और कहीं नई इन्वेस्टमेंट करते हैं उसमें भी आपको बड़ा धन लाभ हो सकता है। उम्मीद है दोस्तों आज की रीडिंग आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, साथ ही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में ग्रेटिट्यूड सेंड करें जिनको भी आप मानते हैं। जय श्री कृष्णा लिखें, राधे राधे लिखें, हर हर महादेव लिखें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी, जय श्री कृष्णा।